uttarkhand में dengu का कहर जारी है और ऐसे में सीएम हरीश रावत ने dengu से निजात दिलाने और लोगों को dengu के प्रति जागरूकता फैलाने के लिए औचक नगर भ्रमण किया। उन्होंने लोगों से अपने आसपास साफ सफाई रखने की अपील की। उन्होंने नगर निगम से शहर में समय समय पर फॉगिंग करने और शहर को स्वच्छ बनाने की भी अपील की। इस मौके पर सीएम से बात की हमारे स्थानीय संपादक प्रखर प्रकाश मिश्रा ने।
अगर भ्रमण पे हैं और वो डीएल रोड पहुँचे हैं।
एक तो ये सब ये सब निकालो, ये सब मच्छर।
डीएल रोड पे वो यहाँ की जनता को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से गंदे पानी को और साफ पानी को या तो ढक के रखा जाए वरना हटा दिया जाएगा।
और दो चार, तीन चार डिब्बे मैंने उधर दिए हैं छोटे छोटे हाँ छोटे छोटे।
और वो यहाँ जनता को सबसे कह रहे हैं कि अगर dengu से लड़ना है तो आपको साथ देना होगा।
तो तुम तो मच्छर पालने का इंतज़ाम कर रहे हो यहाँ।
उनसे जानने की कोशिश करेंगे। आपने दौरा किया है किस तरीके से?
बेटा उधर भी जो है ना, जिसमें ये पानी गमलों में उन्होंने रुका है, इनको फेंक देना।
मुख्यमंत्री जी, आपने दौरा किया है, आप कैसे जनता को बता रहे हैं कि dengu से बचा जाए?
देखिए, पानी कहीं पर भी जमा हो रहा है वो खतरनाक है। नालियों की सफ़ाई और रिस्पना बिंदाल की सफ़ाई मैं सरकारी तौर पर करवाऊंगा, नगर निगम से करवाऊंगा, लेकिन घरों में हमारे लोगों को स्वयं भी देखना पड़ेगा। हम अपने हर घर में, मैं जितने घरों में गया हूँ, लोगों ने मच्छरों को पालने का इंतजाम कर रखा है, तो इस, इसको खुद, खुद भी लोगों को देखना पड़ेगा, खुद भी। और जरा सा सावधानी, टट्टी जाने वाला मग है, उस मग में अभी ये अम्मा ने बताया तीन चार दिन से यहीं पे किनारे उधर पड़ा हुआ है, उसमें पानी जमा है, तो वो पानी ही मच्छर पाल रहा है।
स्वास्थ्य मंत्री हाँ। जी, आप स्वास्थ्य मंत्री को साथ लेके चल रहे हैं, स्वास्थ्य विभाग को आपने क्या निर्देश दिए हैं?
अरे स्वास्थ्य विभाग तो सब कर रहा है, स्वास्थ्य विभाग सफाई मेरे घर की थोड़ी करेगा, वो मेरे इलाज का बंदोबस्त करेगा। दो दवाई है, वार्ड बना रखे हैं, डेडिकेटेड वार्ड हैं, डॉक्टर सब रखे हैं, ब्लड का इंतजाम करके रखा है, प्लेटलेट्स सेपरेटर्स रखे हैं, सब चीज़ का इंतजाम है। मगर बाकी ये जो हमने घर घर में जो है बीमारी के सब पाल रखे हैं, उसके खिलाफ भी तो जागरूकता फैलानी पड़ेगी ना।
मेयर विनोद चमोली और नगर निगम?
नहीं, वो भी कर रहे हैं, वो भी करेंगे, सब करेंगे। मैं किसी, जो मेरा भी कर्तव्य है वो मैं कर रहा हूँ। आप।
हरीश रावत जी का कहना है कि हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, जनता को भी साथ देना होगा और नगर निगम को भी। अब देखते हैं कि उनकी ये मुहिम कितना ज्यादा असर लेकर आती है और कितनी तेजी के संग आने वाले टाइम के अंदर निजात मिलेगी dengu से। कैमरामैन अजय ध्यानी के संग मैं प्रखर प्रकाश मिश्रा, नेशनल वॉइस के लिए देहरादून से। जय हिंद।